साधी बायरू येज वीडियो मा हमी पीरामिट्स को लैटरल सर्फेस एरिया टोटल सर्फेस एरिया र वॉल्यूम केलवर्ड गण सक्षांग दारा त्यों गंदा पहला I request all of you to like, share and subscribe आर चैनल यदि तपायर लाई नेपाल इस्टडी को अजे पनी अरू पनी वीडियो जरूरेंड मन लागे कसा बने तपायर ले आमरो डिस्क्रिप्सन बॉक्स चे गणन सक्षांग अत्वा आमरो चैनल को प्ले लिस्ट मा गयर अरू चैप्टर सलुको पनी वीडियो जरू एक्सेस आमेले यस्ते ही शेप को लेटरल सर्फेस एरिया, टूटल सर्फेस एरिया रो वॉल्यूम क्यालकोडर न सिक्षांग तर त्यो बंदा पहला हमें पिरामिड्स लाई अजे पनी रामरी बोजांग साथी भायरू । अहेले स्क्रीन मा देखाया जई हमी क्ये सपोस्गरू बहने हमी सोंग चार एरा ट्राइंगल रो ती ट्राइंगल लाई yellow color ले set गरे, और को लाई blue ले set गरे, और को लाई light blue ले set गरे, और को लाई maroon color ले set गरे, अब हामें के suppose गरूंँ बने, प्राइंगल को जुन side, square संगा टास्च आशा, तेसलाई fix राखेरा, हामें प्राइंगल को और को side ले उठांचों, र कास मा उठांचों, जब सा ती सबय ट्राइंगल को माथ थीलो पॉइंट एउटा कमन वर्टेक्स मांदेना ओके? सो यदि मौहले ती सली उठाये बने मा एसतो एउडा फिगर पाउँशू ताप आले राइट हैंड साइड में उडा फिगर रेना सकनूँचा राइट माईले ती ट्राइंगल अरुको एउटा साइड लाइ फिक्स राखे रा कमन वर्टेक्स मां मिलने गरी उठाये बने मा इसतो शेप पाउँशू नाउ दिस इस दे सेप पाउँशू नाउ दिस दे सेप अफ पिरामिड ओके? दिस आउर पिरामिड ओके? इसता पिरामिड ओरुमा जती पने ट्राइंगूलर सेप अरुर हुँँचन त्यसले लाटरल सर्फेस बनेंचा मा इसता पिरामिड ओरुमा जती पने ट्राइंगूलर सेप अरुँचन त्यसले लाटरल सर्फेस बनेंचा यदि तपाईले स्क्रीन में नुववाने मोईले चार रा लेटरल सर्फेस देखाये कुछुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु तलती रजुन हाम्रो स्क्वाइर रहाएको शा तेसले आमी बेज बनने गर्शाँ ओके, so in this pyramid we can see we have four lateral surfaces and one base ओके, अईले समा आमी ले pyramid को shape बूजेँ तेसका साथे आमी ले lateral surface रबेज बनने को कियो त्योपन बूजेँ अब आमी यो गाड़ी बड़ों र योड़ा pyramid मा height र स्लांट height बनने को अब अबत्यों बूजेँ तापा ये इले, अउले screen में और को येवडा pyramid रहनो सकनुन जा This is also square pyramid माईले base लाई yellow color ले mark गर्ये कचुँ अब height बनने को कियो अबत्यों बूजेँ height बनननू अथव altitude बनननू येवटाई कोराऊ यदि येश pyramid को common vertex बाटा माईले येवडा perpendicular draw गरे to the base बने तेस को जोती लेन दुँँचा तेसलाई हाइड बनिँचा तपाईले इस फिगर मा तेसलाई एल्टिटुड बनर पनी हेंड़ सकने हुँँचा येती समा में क्लिर सौंँ तेसो भए स्लांट हाइट के होता स्लांट हाइट को लागी हामी कॉमन वर्टेक्स बाटा प्रैंगल को बेस समय उटा इस्ट्रेट लाइन ड्रोग और शुँँँचा साथी भायरू येती समा में क्लिर सौंँ हामीले हाइट रा स्लांट हाइट बने क्योत्यों बूजे होई न अब आमी हाइट रा स्लांट हाइट को वीचामर रिलेशियों निक आलोम मानौं हैं मेले हाइट लाइट रा स्क्वायर पिर्रैमिट को बेस सहां जुँछा दिशको येवटा साइट को लिंद 98 को शा योजिन पॉइंट पीचा, that is at the center of the base, okay? So, यदी आम लाए square को length A दीए को छा बने, PQ, length of PQ will be equal to half of A. So, the length of PQ can be written as A by 2. Square को लाए जोतिया हुँँचा, तेसको half will be the length of PQ, okay? So, साथी भाहरू, यदी आम लाट triangle OPQ महें रहूं बने, can we say this is the right angle triangle? होगिया है ना? अब ये स्लाइप को निया रहा हुँँचा, यदी आम ले line OP लाए रहूं बने, we can say this is a straight line drawn from the vertex to the base. OP is a straight line drawn from the vertex to the base and this is perpendicular to the base, है ना? अब ये PQ is running along the base, PQ हमरो base संग संग रहा राण बही राखे कोशा, right? So, आम ये बनना साक्षां, OP is perpendicular to PQ? यदी OP base संग परपेंडिकुलर सा बने, OP PQ संग पनी परपेंडिकुलर हुँचा? So, यदी आम ले, triangle OP Q महरों बने, we can say that we have one angle as 90 degree. So, आम ये बनना साक्षां मने, triangle OP Q is a right angle triangle, right? साथी बायरू, यदी समा में clear साँ, अब कोईले काई, question लाइ घुमायर दिन्चा, तपा ये बनना स्क्वायर बेस को, येवटा side को लेंद दिन्चा, हाई न? तपाईलाई slant height, और height मत्दे, कुने येवटा दिन्चा? तपाईलाई बन्चा, अरको find गर्णा, slant height दिएक चाacon, height find गर्णा बन्चा, और height दिएको तपाईलाई slant height five गर्णा बन्चा, Ky, एज क्या क्या करना हमिले यहदि हमिलाइ square face ko यहटा length दीये को चावणे हमी Q-P length निकालना सक्षों P-Q length साख्षों अब यहदि हमीSmith slant height शा रब P-Q length शा बने हमी height निकालना सक्षों हाव वा सी triangle O-P-Q च राइप अंगल triangle swami Pythagorath cheram its गो हमेसे साख्षों Similarly, यदि आमिले height दीएको छा, हमिले OP कोलेन दीएको छा रव यदि आमिले base कोलेन दीएको छा, base कोले वोटा side कोलेन दीएको छा बने पनी हामी P क्यू निकानना सक्षों हामी संगा OP छा, बने हामी slant height पन निकानना सक्षों by using the same Pythagoras theorem, right? यदि हामी संगा, पिरामिड को बेस माँ प्रैंगल सा यामरो base भायो, यज पिरामिड को बेस माँ प्रैंगल सा बने हामी प्रैंगूलर बेस्ट पिरामिड पाउंशूं Similarly, यदि हामरो पिरामिड को बेस माँ रेक्टेंगल सा बने आमी rectangular based pyramid पौँशों र यदि आमरो pyramid को base मा square चा बने आमी square based pyramid पौँशों अब येट नो साई इड्राइंग अरो सब ये हाथ ले बनाया का बनाया का बनाया तो exact ना हुना पन सक्षन तर आमी के माने रेड़ों बने this is a triangular based pyramid this is a rectangular based pyramid this is a square based pyramid यो square best pyramid लाई regular pyramid पनी बनने गरिंचा अब यज बायक यदि आमी संग यदि आम रोब बेस मा पेंटागन चा रो यदि आमी पिरामीड फर्म गर्चों बने तेसले आमी बन्चों पेंटागनल बेस्ट पिरामीड सिमिलरली यदि बेस मां हेक्जागन चा बने तेसले आमी बन्चों हेक्जागनल बेस्ट पिरामीड पिरामीड को बेस कुण आकार को चा कुण प्रकार को चा तेस बाट आमी डिसाइड गर्चों ते पिरामीड लाई क्ये बनने त्र książ प्रांगूलर बेस्ट पिर्यामिड बनेकी स्क्वंड "'Pirmid' बनेकी रेक्टेंगूलर बेस्ट पिर्यामिड बनेकी क्ये बने तैस्कों search crit. पेस्कों आधरमा तैस्ला नाम दिन्च ओके साथी बायरू अब सकों हामी ओर यहbon फोर चयाड़ी अब हामी lateral surface area, total surface area रो volume निकालनो रेडी छोंग ते सोबए अगाडी बड़ों रपपईला pyramid को lateral surface area रो total surface area रो total surface area निकालोंग उके साथी बायरू तपायरूले अविले screen में उटा figure रेनों सकनूँँचा इस स्क्वायर पिरामिड एस स्क्वायर पिरामिड को, basis मरो हेको, एवटा side को लेंथ हामीले a ली एका चुँँँँँ अब बेस designated a, b, c, d is a square राइट यदि c, d को लेंथ a चा, बने b, c, k को लेंथ पनी a उन च आजिना a, b, को लेंथ पनी a उन च रो a, d, को लेंथ पनी a ुन च अब यदि आमिले इस पिरामिट को लेटरल सर्फेस एरिया निकालनों पढ़ने छा बने आमिले इस चारोटे ट्रेंगल को एरिया निकाले रहा एड़ गुणू पढ़ने हुँचा अणिमातर आमि लेटरल सर्फेस एरिया पिरामिट पाऊंचाँँगू so we can lie so we can write LSA of this pyramid will be equal to area of triangle OBC plus area of triangle OAB plus area of triangle OAD plus area of triangle OCD okay यति समाय मी क्लिए चाहूं अब पहला आम ही जाओं रहा triangle OBC को area calculate गरूंगो triangle OBC इदि आमी ले हे रहूं बने we can see the base BC has the length A raise triangle height को दीचा the height is equal to the slant height L अब आमी ले क्ये था छाँँ बने area of triangle is given by half into base into height right base को लेंध गोदिचा base को लेंध इस A so we can write base को ठाउं मा आमी A लेकना साक्षों यह ट्रेंगल को हाइट काती सा the height of triangle is equal to L so H को ठाउं मा आमी L लेकना साक्षों so I can say area of triangle OBC is equal to half into A into L right similarly यह दि महीले अरूपन triangle अरू महेरे let us say यह दि महीले triangle OAB महेरे बने यह सो पनी base AB will be equal to A and height will be equal to L So triangle OAB को अगारी अपनी half into A into allowances similarly triangle OAD co-area upon half into A into allowances the triangle ODC co-area upon half into A into allowances so I can write area of triangle OBC will be equal to area of triangle OAB this will be equal to area of triangle OAD and this will be equal to area of triangle OCD so I can write LSA will be equal to half times of AL area of triangle OBC is half times of AL right area of triangle OAB will also be half times of AL similarly area of triangle OAD will also be equal to half times of AL and area of triangle OCD will also be equal to half times of AL so this is a more like K like this also half into AL into four you have no char polter China right yes I will solve matter over Raki custom yes what I'm keep on some two times of AL okay so LSA of a pyramid can be written as twice of AL okay twice of length of the base into the slant height okay our family LSA right now let us move forward and find the TSA TSA calculate Garnaka Laagi hamile lateral surface my area of the base add ground upon Nusa okay yeah the your ABCD is square so one a yes square co area Koti uncha this will be equal to a square I know so Mokke let us know so TSA will be equal to LSA plus area of base LSA am i liek koti nikaal eun LSA is equal to twice of AL area of base will be equal to a square yes I am solve garaon bane I can write this as 2A times of L plus A right so this is the TSA of a pyramid okay okay you know the same I am clear song of a my I am a gaari bottom row volume calculate one of the same volume volume for me to write what's on okay okay it's a the same time you're really only screen me you know the Cuban answer right about family like that's a so cool so besides I don't know the length breath and height all are ripple I know yes video ma I mean length and breath like a lady goes on the right like capital H माुले लेंथ रब्रेथ लाई ये ले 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 ले8 ले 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 ले對 pessoa Lab अब मानू येस कूet çocuk को head जतीश हुआ कि अता हाइट लिए रह recursos ले ले Songs आता मेंड़ CC कोई them अफ दा हाइट लिये रा मैस क्यूब लाई पिरामिड सरू मा ब्रिक गर्शुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु अब तेई फर्म गार्य गा पिरामिड अढ़ लाई मई ले तपहले राइट सेड ओधा फिवरों पन देखाये गाचुन यदि मई ले क्यूब को हाफ दा हाइट लियर पिरामिड सरू क्यूब बित्र फर्म गर्चु बने मा एवटा क्यूब वित्र छो गटा पिरामिड सरू फर्म गणना सक्छू अब यदि हमिले इपिरामिड सरू हेरे हूं बने we can say this is a square pyramid all of these are a square pyramid किना बने यदि हमिले यज पिरामिड को बेस में हेरे हूं बने हमी के बनना सक्छा हूं length and breadth of the base are equal अब यदि length and breadth equal चन बने तियो base square हुँँच यदि base square चन बने ति सबस्क्वार पिरामिड उने बने यदि समा में क्लियर साँ अब हमें के सपोस गरों बने cube को height लाए हमी capital H ले denote गरों र पिरामिड को height लाए हमी small h ले denote गरों ति सबस्क्राइब हमें के लिखनों सक्षा हूं small h is equal to capital H divided by 2 हो किया है न small h is the height of the pyramid and capital H is the height of the cube हमें के बने हूं pyramid को height cube को height को आदा height सा right so I can write small h is equal to capital H divided by 2 ति सबस्क्राइब हमें I can write capital H is equal to 2 times of small h right यथी सब हमें क्लियर साँ अब हमें लेक के थाँ समने volume of a cube हमें के लेक्साँ L cube right L cube is nothing but length into breadth into height itself cube में length breath रा height इक्कोल बाएक कारानले हमें इसले simply L cube लेक्दिन साँ right तरह volume of cube can also be written as length into breadth into height यथी हमें ले यस figure में रहे हुं मने we can say length of the cube is A breadth of the cube is also A and height of the cube is written as capital H right यथी समा में क्लियर साँ हमें ले volume of cube निकाले हुं अब हमें ले के पन यह रहे हुं मने यह उटा cube बित्रा हमें चाओ अडा पिरामिट रहु राखना साख्षा हूं so I can say volume of 6 pyramids is equal to volume of cube so volume of 1 pyramid can be written as volume of cube divided by 6 यह ना अब हमें ले क्या निकाले हुं A into A into capital H यह ना so this can be written as A square into capital H divided by 6 अब यसका साथ साथ हमें ले के निकाले हुं capital H is equal to 2H 2 into small H यह ना स्वामिचे लेक्न साख्षा हूं this can be written as A square into 2 into small H divided by 6 यह सल्व गाले हमें बने we will get A square into H divided by 3 therefore we can say volume of a pyramid is equal to 1 by 3 times of A square into H यह ना अब अब आस्कार वहने क्या बाया था यदि आम ले pyramid महरे हुं वहने A square will give me the area of the base and small h will give me the height of the pyramid so I can write volume of a pyramid is equal to 1 by 3 times the area of the base into the height of the pyramid ok करें